तापमान बढ़ने के साथ ही महराश्च्र के नासिक और पेट जिलो में पानी की समस्या गंभीर होती जा रही है गंगोदबारी गाउं की महिलाएं अपने पानी के बरतनों को भड़ने के लिए कूए में उतरने के लिए रस्ती का इस्तिमाल कर रही है गंगोदवारी गाउं के सरपंच मोहन गवली बताते हैं कि हमारे गाउं में ये जलसंकट लगभग 10 सालों से चल रहा है महिलाएं जान जोखिम में डाल कर इस कुवे में उतरती हैं और गिरने का डर हमेशा बना रहता है उन्होंने कहा कि चटानों के गिरने के कारण यहां का एक कुवां इस्तिमाल करने लायक नहीं रह गया है दूसरे कुवे पर अकसर रात में भी महिलाएं आती हैं और ये नया कुवां टोले से लगभग 3 किलो मीटर की दूरी पर है पर्याप्त रोश्णी और अन्य सुविधाओं की अभाव में हमेशा साफ या बिच्छू के काटने की आशंका यहां बनी रहती है गवली ने आगे कहा कि जिला परिशित ठेकेदारों का दावा है कि केंद्रिय जल जीवन मिशन पहल के तहत प्रदान की गई राशी अपर्याप्त है पानी के दिक्का आ रहे है लुआ को था उ पूरितर रिस cese कर रहा हो चुका है उसमें पत्थर होगर गिर गये है और रहे होग इस दूसरा कोई है जो आप देख रहे हैं इसमें महलाय नहीं ग्रान भर congressain वैas महराश्र के कई गावों में भीशन गर्मी में इन दिनों पानी की समस्या को लेकर लोग परिशान है वही ग्रामी रंचलों में इस तरह अपनी जान जोखिम में डाल कर पानी लेने के लिए मजबूर होना कहीं न कहीं एक बड़ी चिताबनी है कि अगर समय रहते जल सनरक्षन की दिशा में तीजी से काम नहीं किया गया तो वो वक्त दूर नहीं जब हमें पानी की बून-बून के लिए मोहताच होना पड़ सकता है तिलहाल इसे स्पेशल रिपोर्ट में अभी के लिए बसत ना ही देश और दुनिया की बागी बड़ी और एहम खबरों के लिए सब्स्क्राइब करें इंडिया पबले खबर की यूटीव चैनल को और बेल आइकन दबाए ताकि चैनल से जुड़ी सारी लेटेस्ट अपडेट्स आप तक वक्त से पहुच पाए